Hello everyone, welcome to my channel. आज हम इस वीडियो में प्राचीन भारत में रंगों की रसायन शास्त्र डिस्कस करेंगे, chemistry of dyes in ancient India. So B S C first semester chemistry के यूनिट फर्स्ट का ये सिलेबस है। सो, इस पर्टिकुलर वीडियो में बेसिक नोट्स आपको प्रोवाइड करूंगा जो आपके बीएससी सेमेस्टर एग्जाम्स के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। So chemistry of dyes in ancient India मतलब कि एंशिएंट इंडिया में जो रंगों की रसायन शास्त्र थी, जो केमिस्ट्री थी, वो किस प्रकार थी, वो किस प्रकार के रंग यूज करते थे, जैसे कि पौधों से प्राप्त रंग, जानवरों से प्राप्त रंग, खनिज पर आधारित जो रंग होते थे, उनके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ रंगों के प्रकार और सांस्कृतिक और आर्थिक महत्व क्या था इन रंगों का, उसको भी देखेंगे। एक प्रॉपर नोट्स आपको प्रोवाइड करूंगा। सो, अगर इसका बेसिक इंट्रोडक्शन देखें तो प्राचीन भारत में वस्त्रों को रंगने के लिए प्राकृतिक रंगों का उपयोग किया जाता था जो पौधों, जानवरों और खनिजों से प्राप्त होते थे। रंगों का उपयोग कपड़ों, कला और धार्मिक अनुष्ठानों में व्यापक रूप से किया जाता था। इन रंगों के पीछे की रसायन दर्शाती है कि भारत प्राचीन काल से ही प्राकृतिक प्रक्रियाओं को समझने में उन्नत था। ठीक है, तो रंगों के बारे में क्या जानकारी मिलती है कि प्राचीन भारत में जो वस्त्र को रंगने के लिए प्राकृतिक रंगों का उपयोग किया जाता था। प्राकृतिक रंग मतलब कि जो पौधों, खनिजों और जानवरों से प्राप्त होते थे। जैसे आजकल आर्टिफिशियल रंग यूज होते हैं, पर प्राचीन भारत की अगर हम बात करें तो उस टाइम जो है जो प्राकृतिक रंग थे उनका ही उपयोग वस्त्रों को रंगने में किया जाता था। जैसे अगर हम एक एक करके डिस्कस करते हैं, पौधों से प्राप्त रंग की अगर हम बात करें जिसको यूज करते थे प्राचीन भारत में, पहला है हमारा इंडिगो। ठीक है, इंडिगो एक पौधा होता है जिसका वैज्ञानिक नाम होता है इंडिगो फेरा टिंक्टोरिया। यह सबसे प्रसिद्ध और मूल्यवान रंगों में से एक है जो गहरे नीले रंग का उत्पादन करता है। ठीक है, तो इंडिगो जो है ये एक सबसे प्रसिद्ध और मूल्यवान रंगों में से एक है। ठीक है, जिसका उपयोग प्राचीन भारत के लोग करते थे। किसके लिए करते थे? गहरे नीले रंग के उत्पादन के लिए करते थे। इंडिगो पौधे की पत्तियों को किण्वन के माध्यम से परिष्कृत करके इससे इंडिगो इंडिगोटीन नामक रंग प्राप्त किया जाता था। ठीक है, तो इंडिगो एक पौधा है, उसकी पत्तियों को जो है किण्वन मतलब कि फर्मेंटेट करते थे, फर्मेंटेशन वाला प्रोसेस होता था। उसके बाद फिर उसको रिफाइन करते थे, फिर रिफाइन करने के बाद हमको प्राप्त होता था इंडिगोटीन नामक रंग। ठीक है, जो गहरे नीले रंग का होता था। तो पहला पौधा जो है वो है इंडिगो, जिसके जिससे प्राकृतिक रंग प्राप्त किया जाता था। दूसरा है मजीठ, जिसका वैज्ञानिक नाम है रूबिया कॉर्डिफोलिया। ठीक है, वैज्ञानिक नाम भी आपको याद रखना होगा। यह लाल रंग के लिए प्रसिद्ध था और इसमें एलिजरीन नामक रंगीन यौगिक होता है जिसका उपयोग लाल और गुलाबी रंग के विभिन्न शेड्स बनाने के लिए किया जाता था। ठीक है, तो यह लाल रंग के लिए प्रसिद्ध था, मतलब लाल और गुलाबी रंग के विभिन्न शेड्स बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता था। ठीक है, इसमें एलिजरीन नामक रंगीन यौगिक होता था, इस पौधे में एलिजरीन नामक रंगीन यौगिक होता था। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना होगा। ठीक है, कि कौन से जैसे इंडिगो एक पौधा है, मजीठ पौधा है, हल्दी, केसर, ठीक है, ये तो आपको पता है, पर इसका वैज्ञानिक नाम, ये नाम और उसमें कौन से पदा रंगीन यौगिक हैं, जैसे एलिजरीन मजीठ पौधे में पाया जाता है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी आपके सिलेबस में है, मतलब क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको आपके एग्जाम पैटर्न में, तो आपको डेफिनेटली हर एक टॉपिक को डिटेल से पढ़ना होगा एंड याद रखना होगा ताकि आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बना पाए। दस नंबर का ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा। दूसरा हमारा पौधा है हल्दी, ठीक है, जिसका वैज्ञानिक नाम होता है करक्यूमा लॉन्गा। हल्दी की जड़ों से प्राप्त पीला रंग जिसमें करक्यूमिन नामक यौगिक होता है, जिसका उपयोग पीले रंग के लिए किया जाता है, ठीक है। बस आपको ये याद रहेगा तो आप इजीली इसको लिख लेंगे। हल्दी करक्यूमा लॉन्गा जिसका वैज्ञानिक नाम है, इसमें करक्यूमिन नामक यौगिक होता है जिससे पीले रंग के लिए जिसका उपयोग किया जाता था, ठीक है। चौथा हमारा जो पौधा है वो है केसर, ठीक है, क्रॉकस सैटिवस, ठीक है, सैटिवस का इसका वैज्ञानिक नाम होगा, प्रोनाउंसिएशन इधर उधर हो सकता है, आप ध्यान देंगे। आ, ये केसर है, ठीक है। तो केसर के फूल की कलियों से सुनहरा पीला रंग प्राप्त किया जाता था, जिसे इसकी दुर्लभता दुर्लभता और चमकदार रंग के लिए जाना जाता था, ठीक है। तो केसर से जो है सुनहरा पीला रंग प्राप्त होता था फूल की कलियों से, तो इसका भी यूज किया जाता था। ये हो गया हमारा पौधों से प्राप्त रंग। अब जानवरों से कौन कौन से रंग प्राप्त होते थे उस प्राचीन भारत में, उसको देखते हैं। पहला है लाख, ठीक है, लैक्सीफर लैक्सा, ठीक है, ये लाख है। यह लाल रंग लाल यह लाल रंग लाख कीट से प्राप्त किया जाता था। इसमें लेकाइड एसिड होता था, ठीक है, लाख नाम का एक कीट होता था जिससे जो है ये लाल रंग प्राप्त होता था, ठीक है। जो ये जो कीट होता था उसमें लेकाइड एसिड पाया जाता था, ठीक है, जिसका उपयोग लाल रंग के लिए किया जाता था। कोचिनियल कोचिनियल कीट से प्राप्त लाल रंग जो कार्मिक एसिड के कारण जीवंत लाल रंग प्राप्त प्रदान करता था। जीवंत मतलब एकदम रियल लाल रंग जो है आपको दिखेगा, ठीक है। तो कोचिनियल भी एक कीट था, ठीक है, जिसमें कार्मिक एसिड पाया जाता था और उससे हमको लाल रंग प्राप्त होता था। खनिज आधारित रंग की अगर हम बात करें तो गेरू पहला है, आयरन ऑक्साइड, यह प्राकृतिक पृथ्वी से प्राप्त पिगमेंट था पिगमेंट था, ठीक है। आगे हम वीडियो में पिगमेंट के बारे में भी डिस्कस करेंगे। पिगमेंट एंड डाइस में कुछ बेसिक डिफरेंस हैं, अलग अलग टॉपिक आपको दिया गया है आपके सिलेबस में। तो आज हम इस वीडियो में रंग के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, डाइस के बारे में। अगले वीडियो में हम पिगमेंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। बट आप खनिज आधारित रंग की अगर हम बात कर रहे हैं तो आप ये गेरू जो एक पिगमेंट है उसको भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यह प्राकृतिक पृथ्वी से प्राप्त पिगमेंट था जिसका उपयोग लाल, पीले और भूरे रंग के लिए किया जाता था। इसमें विभिन्न प्रकार के लोहे के ऑक्साइड होते थे, ठीक है। गेरू में लोहे के ऑक्साइड होते हैं, आयरन ऑक्साइड ही होता है बेसिकली। तांबा और लोहे के ऑक्साइड की अगर हम बात करें के यौगिक की अगर हम बात करें तो नीले और हरे रंग बनाने के लिए इनका उपयोग अन्य पदार्थों के साथ किया जाता था। तांबा और लोहे का उपयोग अन्य पदार्थ के साथ अगर हम करते अन्य पदार्थों के साथ किया जाता था, जिससे नीले और हरे रंग प्राप्त होते थे। ये होगा हो गया हमारा पौधे, जानवरे जानवरों और खनिज से प्राप्त रंग। अब रंगों की प्रकार की अगर हम बात करें तो पहला है what what रंग। व्हाट रंग क्या होते हैं? जैसे इंडिगो, जो जल में अघुलनशील होते हैं, ठीक है, और उन्हें घोलने के बाद कपड़े पर लगाया जाता है, ऑक्सीकरण के बाद यह स्थायी रंग में बदल जाता है, ठीक है। बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। इंडिगो जो है वो जल में अघुलनशील है, मतलब जैसे आप कपड़े में लगा दिए, फिर ऑक्सीकरण प्रोसेस हो गया, फिर वो जो है स्थायी रंग में बदल जाता है और फिर कपड़े में आप उसको धोएंगे तो भी उसका कलर नहीं जाएगा, ठीक है, इंडिगो, ठीक है। तो वही है व्हाट रंग, मतलब कि ऐसा रंग जिसको जो जल में घुलन अघुलनशील होते हैं पर उनको घोलने के बाद कपड़े में लगाया जाता है, फिर ऑक्सीकरण के पश्चात वो रंग जो है स्थायी हो जाता है। दूसरा होता है प्रत्यक्ष रंग, जैसे कि हल्दी और केसर जैसे रंग जो सीधे कपड़े से चिपक जाते थे और इसके लिए मॉर्डेट की आवश्यकता नहीं होती थी, ठीक है। मॉर्डेट मतलब एक एक पदार्थ है जो जो कपड़े और रंग के बीच में एक बंधन बनाता है, जिससे जो रंग जो हम लगाएंगे कपड़े में वो अधिक स्थायी बना रहे। जैसे कि मॉडरेट रंग क्या होता है, जैसे मजीठ, जो मॉडरेट की मदद से कपड़े में अच्छी तरह से चिपकते थे और अधिक स्थायित्व प्रदान करते थे। मॉडरेट की मदद से अच्छे से चिपकते थे। मॉडरेट मतलब आ, कपड़ा और कलर के बीच जो है एक अच्छा बॉन्ड बना देता था, जिससे बहुत स्थायी हो जाता था कलर, ठीक है। तो ये हो गया हमारा रंगों के प्रकार। इसके बाद हमारा इसी रंग से ही रिलेटेड है सांस्कृतिक और आर्थिक महत्व क्या था इसका, ठीक है। तो सांस्कृतिक और आर्थिक महत्व की अगर हम बात करें रंगों की, तो रंगाई प्राचीन भारत की अर्थव्यवस्था और संस्कृति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा थी। भारत अपने वस्त्र उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था और विभिन्न क्षेत्रों में विशेष रंगाई तकनीकों का विकास हुआ, जैसे बांधनी, जिसे टाई डाई कहा जाता है, डाई, ठीक है, डाई करना, कलामकारी, हस्तचित्रित या ब्लॉक मुद्रित कपड़े और इकत, ठीक है। तो ये जो है कुछ रंगाई, विशेष रंगाई तकनीकें थी जो बहुत प्रसिद्ध थी भारत में, ठीक। भारत के बाहर भी लोग इन आ, इन तकनीकों के कारण भारत की जो आ, आ, कपड़े उत्पादन की क्षेत्र में जो प्रसिद्धता थी वो बहुत ज्यादा थी, ठीक है। भारतीय वस्त्र जैसे कि मसलिन और कैलिको, जिनका उपयोग इन प्राकृतिक रंगों से किया जाता था, विश्व भर में निर्यात किए जाते थे, ठीक है। भारतीय वस्त्र जैसे कि मसलिन और कैलिको, जिनका उपयोग ये प्राकृतिक रंग को यूज करके जो है मसलिन और कैलिको वस्त्र बनाए जाते थे, जो विश्व भर में निर्यात किए जाते थे, ठीक है। इसके अलावा प्राचीन भारत में रंगों को प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा प्राप्त करने की गहन जानकारी थी, जिससे लंबे समय तक टिकाऊ और चमकदार रंग बनाए जाते थे। प्राकृतिक रंगों का उपयोग पर्यावरण अनुकूल और टिकाऊ था। यह रंग जैव अवक्षयशील और विषैले नहीं थे, जो यह दर्शाता है कि प्राचीन भारत पर्यावरणीय संतुलन को समझता था, ठीक है। तो ऐसे रंग जो प्राकृतिक रंग थे वो बिल्कुल भी विषैले नहीं थे ठीक है, जैव अवक्षयशील नहीं थे। तो मतलब ये समझते थे इन लोग कि कैसे पर्यावरण को संतुलित किया जाता है, तो उसका भी वो ध्यान रखते थे। इस प्रकार प्राचीन भारत में रंगों की रसायन शास्त्र अत्यधिक विकसित थी और यह प्राकृतिक प्रक्रियाओं की गहन समझ को प्रदर्शित करती है। प्राकृतिक तत्वों का उपयोग करके रंगों को निकालने, संसाधित करने और कपड़े पर स्थायी रूप से लगाने की क्षमता भारत को वस्त्र उत्पादन में अग्रणी बनाती थी। ठीक है, तो ये हो गया इसका बेसिक पॉइंट। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तो ये पूरा थ्योरी पोर्शन है आपका, जो B S C first semester unit first का जो पार्ट ए है वो कम्प्लीटली थ्योरी पोर्शन है, तो आपको बस थ्योरी पढ़ना है। बहुत स्कोरिंग यूनिट हो सकता है, आपको बस एक दो बार ये कॉन्सेप्ट एक पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा, आप अपने से लिख सकते हैं। तो ये था प्राचीन भारत में रंगों की रसायन शास्त्र का डिटेल नोट्स। I hope कि आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर आपको बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम्स के लिए हैंड रिटन नोट्स चाहिए हिंदी में या इंग्लिश मीडियम में, तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप चेक कर सकते हैं एंड नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, जो डेफिनेटली आपके एग्जाम प्रिपरेशंस के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। Thank you so much for watching.